अगर आपके पास एक bike है जिसमें डिजिटल meter लगा हो, जैसे इसमें लगा हुआ है, और वो ख़राब हो गया हो, तो आपके लगभग 500 रुपये खर्च हो सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि आप घर बैठे ही अपने meter को कैसे repair कर लेंगे, जिससे आपके 500 रुपये बच जाएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि इसका meter नहीं चल रहा है। पहिया घुमा के दिखाना ज़रा, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये meter नहीं चल रहा है। तो इसको repair करने की टेक्निक मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए इसको पूरा देखें। नमस्कार, आप देख रहे हैं बाइक पॉइंट मिंटू और राहुल के साथ। तो आइए देखते हैं। कृपया bike और स्कूटर संबंधी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि आपके पास कोई भी bike हो, अगर उसके अंदर डिजिटल meter लगा हुआ होगा तो अगले पहिए में सेंसर लगा होगा, या आपके पास apache 180 RTR ABS वाली है तो उसमें दोनों पहियों में सेंसर लगा होगा। और कुछ बाइकों में इंजन से सेंसर लगा होता है, यहाँ से चलता है। लेकिन इस ट्रिक को जो मैं बताने जा रहा हूँ, इसमें जिस bike में आगे सेंसर लगा हुआ होगा उसमें आप इसको यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये जान लें कि ये यहाँ पर सेंसर लगा हुआ है और इसको मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। ये सेंसर है, ऊपर से भी खोलना ज़रा, और यही हो जाता है ख़राब, जिससे आपके लगभग 500 रुपये खर्च हो जाते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें यहाँ पर ऊपर कपलर लगा हुआ रहता है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये इससे निकालना पड़ता है और ये हो जाता है ख़राब। यहाँ पर आप देख लें। और ये ख़राब क्यों होता है ये भी मैं आपको बता दूँ। जब आप bike चलाते हैं, सॉकर मूव करते हैं, ये दबता है, तो उसके साथ ये आपका ये सेंसर भी दबता है, और दबने के साथ जब ये मूव करता है तो ये प्लास्टिक हार्ड होकर इसकी तार टूट जाती है। और ये तार कहाँ से टूटती है मैं ये भी आपको बता दूँ, यहाँ से टूटेंगी या फिर तार ये टूटेंगी यहाँ से। आप देख सकते हैं यहाँ से तार टूटी हुई है, मतलब इतनी दूर से जब ये रहता है और इस तरीके से मूव करता है तो यहाँ से ये तार टूट जाती हैं और फिर आपका meter हो जाता है ख़राब। इसमें मैं repair कर चुका हूँ, इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है, अन्यथा आपको ये इस तरीके से दिखेगा बिल्कुल ऐसे और आपको पता नहीं चलेगा। इसलिए आपको चेक करना होगा। इसमें 3 तारें लगी होती हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ब्लैक, रेड और यहाँ पर ये ब्लू वायर लगी रहती है जो कि ख़राब हो जाती है। तो आपको ये चेक करना है कि कौन सी तार आपकी टूटी हुई है, उस तार को चेक करके और आप इसको जोड़ देंगे तो आपके लगभग 500 रुपये बच सकते हैं। अब आपके पास कोई भी bike हो, चाहे TVS Apache हो, पल्सर हो, कोई भी bike हो जिसमें ये चीज़ें होंगी, उसमें आप इन चीज़ों को अप्लाई कर सकते हैं और अपने 500 रुपये बचा सकते हैं। अब मैं इसको जोड़ के और आपके चेक भी करवा देता हूँ ये चीज़ चल रही है या नहीं चल रही है। और यहाँ से आप देख लें, चलो ये आप देख सकते हैं ये meter चल रहा है, ये आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पर ये meter चल रहा है। इस वीडियो में मैंने पल्सर 150 S का प्रयोग किया है। आपके पास कोई भी bike हो इसमें डिजिटल meter होगा, ये चीज़ें होंगी तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपके लिए ये हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।